नमस्कार आज के वीडियो में हम बात करेंगे बापुलाल मरांटी की दरसर बाद साल दोजान चौटा की है जब छार घंड के पहले बुभी मंत्री बापुलाल मरांटी मोधी लहर में लोगसभाव के धाथसभा का चुनाओं हार कर पैट चुके थे उस वक्त राजसभा के चुनाओं होने वाले थे भाज़पा के तत्कालिन अध्यक्ष अमिच शाह ने बापुलाल मरांटी की लोकेशन पता की पताचला की वे पोलकाता में मौजूद है तब अमिच शाह ने वहां एक दूद के जरिये उन्हें पार्टी में शावित होने का का ओफर भीचा बाबुलाल मरांडी के लिए रजसभा जाने के दर्वाज़े थे मगर उन्होंने भाज़पा में वापसी का ओफर धुगरा दिया कभी अमिच शाह का ओफर धुगराने वाले बाबुलाल मरांडी ने सोंवार को उनकी ही मौजूदकी में अपनी ही पार्ट मरांडी की 14 साल बाद घर वापसी भी बाबुलाल मरांडी की पार्टी जहार कर द्विकास मोर्चा के भाज़पा में लिले के लिए यहां जगनात मैदान में सुंवार को बड़ा समारो हुआ इसे मिलित समारो का नाम दिया गया जावी मों भाज़पा कारकरताओं की भारी भी मरांडी की घर वापसी की गवाही बनी मरांडी ने अमिशाह के गले मिलकर पार्टी के बिले की खुष्णा की ग्रह मंत्री शाह ने बाबुलाल मरांडी के आने से पार्टी की ताकत कई गुना बढ़ने की बात कही उन्होंने कहा आज मेरे लिए बड़े हर्ष का विश है क्योंकि मैं जब 2014 में पार्टी का ध्यक्ष बना तभी से प्रयास कर रहा था कि बापुलाल जी महाजबा में आजाए साल 2000 में राज के गठन के पाद पहले मुखी मंत्री बने मरांडी को 2006 में ही आंतरिक कलह के कारण पच्छोड़ना पड़ा था आंतरिक असंतोष इसकदर बड़ा की दोजाद छह में ही भाजबा से अलब होकर उन्होंने नई पार्टी बना ली मरांडी की घर वापसी कराने में भाजबा के परदेश प्रभारी ओम मात्रु ने सुत्रदार की मिकानी भाई खुद इस बात के पुस्ट्री बाबुलाल मरा उन्हें एक बार फिर मरांडी से बाची शुरू की आतरकार मरांडी को भी लग गया कि राज में उपरे नए सियासी समीकरण के भी भाजबा में जाकर अपने राजबेतिक सफर को नई उचाईया दे सकते हैं मरांडी ने मिलकर समारों में अपनी घर वापसी को लेकर सफाई भी उन्होंने कहा कि कुछ लोग कहेंगे कि राज विधासबा चुरौाओं में हार के कारण भाजबा उन्हें पारटी में ले रही है मगर भाजपा में वापसी अचानक में लिया गया फैसलान नहीं है बलकि इसके लिए भाजपा नेदा पिछले कई साल से लगे हुए थे साल 2014 से ही प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और अमिशा कि उन्हें पार्टी में लाने की कोशिशे जारी थी मरांटी ने कहा कि वो जिद्धी सौभाव की गारण एक बार पार्टी से निकल जाने के बाद दोबारा वापसी के लिए तयार नहीं थे आलंकि बाद में कार करताओं कि इन्छाओं का सम्मान करते हुए उन्होंने भाजपा में वापसी का फैसला किया धन्यवाद